कहानी की शुरुआत कोरियन नेशनल पुलिस यूनिवर्सिटी से होती है, जहां सभी कैंडिडेट को अपनी अपनी फैमिली से अलविदा लेकर यूनियन हॉल में अपना हेयर कट करवाने के लिए भेजा जाता है। यहां पार्क नाम का कैंडिडेट बार्बर से कहता है कि इतने बड़े बाल होने में सालों लग गए थे, इसलिए प्लीज ज्यादा छोटा मत करना। मगर बार्बर उसकी बात पे ध्यान नहीं देता। जितने छोटे छोटे बाल उसे करने के लिए कहा गया था, वो पार्क के बाल उतने ही काट देता है। पार्क के बाद बारी आती है कैंग नाम के कैंडिडेट की। वो कहता है, आपने हेयर कटिंग मशीन सही से साफ तो की है ना? तो बार्बर कहता है, नहीं। जिस पे कैंग कहता है, अरे अच्छे से साफ करो ना, किसी और को कोई स्किन प्रॉब्लम होगी तो मुझे भी हो जाएगी ना। फिर रात में सारे कैंडिडेट को हॉल में बैठाकर बताया जाता है कि आपकी दो हफ्ते की मिलिट्री ट्रेनिंग भी होगी, जहां आपको अपने ड्रिल इंस्पेक्टर की सारी बातें माननी होगी। पिछले साल छियानवे में से चार कैंडिडेट बीच में छोड़कर चले गए थे, मगर आप लोगों को लास्ट तक कंप्लीट करना है। सभी कैंडिडेट कहते हैं, यस सर, मगर इनकी आवाज में जोश की कमी थी, इसलिए इन्हें फिर से पूरे जोश और खुलूस के साथ यस सर बोलने को कहा जाता है और फिर ये लोग जोर से यस सर बोलते हैं। नेक्स्ट सीन में किम नाम का एक लड़का कुछ लड़कों को बता रहा था कि मेरे डैड एक पुलिस ऑफिसर है, उन्होंने बचपन से ही मुझे लॉ एंड ऑर्डर की अहमियत बताई है। मैं भी अपने डैड की तरह एक अच्छा पुलिस ऑफिसर बनना चाहता हूँ। वैसे तुम लोगों ने ये ज्वाइन क्यों किया? जिस पर पार्क झिझकते हुए सोचने लगता है कि मैंने क्यों किया। किम कहता है, तुम्हें नहीं पता क्या तुम यहाँ क्यों आए हो, यहाँ टाइम पास करने आए हो क्या? तभी अनाउंसमेंट होती है कि सभी कैंडिडेट तीन मिनट में सेंटर फील्ड में रिपोर्ट करे, अगर कोई भी लेट हुआ तो उसे पनिशमेंट दी जाएगी। ये सुनते ही सारे लड़के जल्दी जल्दी तैयार होकर किसी तरह गिरते पड़ते फील्ड में पहुंचते हैं और इसके बाद ड्रिल इंस्पेक्टर इनसे बहुत सारी अलग अलग तरह की एक्सरसाइज करवाती है। दिन में तो इन्हें ट्रेनिंग दी जाती है, साथ ही इन्हें रात में भी दौड़ाया भगाया जाता है। फिर रात के डिनर के टाइम पार्क के कैंटीन के लाइन में लगकर खाना लेता है। सभी को सिर्फ दो सॉसेज दी जाती है, जिस पे पार्क कहता है कि मेरे चावल इतने सारे हैं और आपने सिर्फ दो सॉसेज मुझे दिए हैं, मुझे और चाहिए। तो कैंटीन वाला कहता है कि इससे बाकी के कैंडिडेट को कम पड़ जाएगा, हमें सभी को सिर्फ दो ही सॉसेज देने को कहा गया है और अगर सॉसेज के हिसाब से चावल ज्यादा है तो चावल कम पड़ दो और भूलो मत कि तुम अपने बाप के बारात में नहीं आए हो। ये सुनकर पार्क मुंह बनाकर चुपचाप टेबल पे चला जाता है। वो ये बड़बड़ा रहा था कि दिन भर इतनी मेहनत करवाते हैं ये लोग हमसे और खाना तो चिड़िया की तरह दाना चुगने के लिए देते हैं बस। फिर जब वो टेबल पे बैठता है तो उसके सामने कैंग बैठा हुआ था। उसका खाना ऑलमोस्ट पूरा हो गया था, मगर उसने सॉसेज को हाथ तक नहीं लगाया था। जब पार्क उससे इसका रीजन पूछता है तो वो कहता है, इसमें सोडियम ग्लूटामेट और सोडियम नाइट्रेट होता है, जिससे कैंसर हो सकता है और मैं जानबूझकर बीमारी नहीं मोलने वाला। ये सुनते ही पार्क उसके सॉसेज खाते हुए कहता है कि चल ठीक ही है, फिर मैं खा लेता हूँ। अगले दिन इन्हें लंबी लंबी रस्सी पे ऐसे ही चढ़ने को कहा जाता है। दो कैंडिडेट रस्सी से फिसल कर गिर जाता है और उन्हें बहुत ज़ोर की चोट आती है, इसलिए वो क्विट कर देते हैं। नेक्स्ट सीन में ट्रेनिंग का आखिरी दिन होता है। आज माउंटेन गुफा रेस करवाया जाता है। जो भी कैंडिडेट एक घंटे में पहाड़ पर चढ़कर वापस नीचे उतर जाएगा, सिर्फ़ उसे ही यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिलेगा। और जो भी इसमें नाकाम होगा, उसे उसकी शारीरिक क्षमता और कमज़ोरी की वजह से बाहर निकाल दिया जाएगा। सारे कैंडिडेट एक साथ भागते हैं, पर आधी पहाड़ी पे चढ़ने के बाद कैंग गिर जाता है और उसे उठा नहीं जाता, जिसके बाद वो एक लड़के से मदद माँगता है, मगर उसे अपना रेस कंप्लीट करना था, इसलिए वो मदद करने के लिए नहीं रुकता। तभी वहाँ से पार्क क्रॉस हो रहा था। टैंग उससे मदद माँगता है तो पार्क भी सेम बात कहता है कि मुझे अपना रेस पूरा करना है। तब कैंग एहसान जताने लगता है कि मैंने तुम्हें अपना खाना दिया था और तुम मेरी मदद तक नहीं कर सकते। तो पार्क कहता है, पर वो तो तुम्हें नहीं खाना था, इसलिए मैंने ले लिया। फिर कैंग पार्क के पैर पकड़कर कहता है कि प्लीज़ मेरी मदद करो, मेरे डैड की मीट मार्केट में दुकान है, मैं तुम्हें रोज मटन खिलाऊँगा। मटन का नाम सुनकर पार्क कैंग को अपने कंधे पे उठाकर भागते हुए पहाड़ी चढ़ता है, इसलिए इनकी टाइम लिमिट खत्म हो जाती है। जब पार्क कैंग को अपने कंधे पे उठाकर नीचे आता है तो देखता है कि ये सारे कैंडिडेट आ चुके थे। इंस्ट्रक्टर पूछती है कि इतना लेट कैसे हुआ, तो कैंग कहता है कि दरअसल मैं गिर गया और मेरे पैर में मोच आ गई थी, इसलिए मैं खुद से ऊपर नहीं चढ़ सका। उस वक्त पार्क ने मेरी मदद की। हम दोनों ही शारीरिक रूप से मज़बूत है, प्लीज़ हमें एडमिशन दे दीजिए। तब इंस्ट्रक्टर बाकी कैंडिडेट से पूछती है कि तुम में से कितने लोगों ने पार्क को कैंग की मदद करते हुए देखा, तो सभी हाथ ऊपर उठाते हैं। जिस पे इंस्ट्रक्टर गुस्सा करते हुए कहती है, तुम लोग ग्रेजुएशन के बाद पुलिस बनने वाले हो, पुलिस का काम ही होता है लोगों की मदद करना, और तुमने अपने साथी की मदद भी नहीं की, इसलिए तुम लोग अपने टेस्ट में फेल हो गए हो। अब चलो फिर से भागो और पहाड़ी चढ़कर एक घंटे में नीचे आओ, वरना तुम्हें एडमिशन नहीं मिलेगी। ये सुनकर सारे कैंडिडेट फिर से पहाड़ी चढ़ने के लिए भागते हैं। नेक्स्ट सीन में इन्हें कोरियन नेशनल पुलिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाता है। यहाँ पार्क और कैंग बेस्ट फ्रेंड बनने का फैसला करते हैं। पार्क जहाँ बहुत ही बातूनी, मस्त मौला और भुक्कड़ था, वही कैंग नर्ड था। उसे पढ़ाई का बहुत शौक था और वो हर चीज सोच समझकर सही गलत के तराजू पे तोलने के बाद ही किया करता था। इन शॉर्ट दोनों की पर्सनालिटी एक दूसरे से बिल्कुल अलग थी, मगर दोनों थे तो लड़के ही, और वो भी जवान लड़के, इसलिए इन्हें गर्लफ्रेंड की सख्त जरूरत थी।
पर इस यूनिवर्सिटी में एक भी लड़की कैंडिडेट नहीं थी। पार्क और कैंग किसी तरह अपने जज्बातों पे कंट्रोल रख ही रहे थे, पर फिर इन्हें पता चलता है कि इनके एक साथी ने गर्लफ्रेंड बना ली है। वो उससे पूछते हैं कि तुझे लड़की कहाँ मिल गई, तो वो पहले तो बताने में खूब नखरे करता है और फिर एक क्लब का नाम बताता है। इसलिए पार्क और कैंग प्रोफेसर यांग को एक लीव एप्लीकेशन लिखते हैं, जिसमें उन्होंने लिख रखा था कि हमें प्यार की तलाश के लिए छुट्टी चाहिए। प्रोफेसर इनसे कहते हैं कि ये सब करके तुम दोनों सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करने वाले हो, पर इनके सर पे तो गर्लफ्रेंड का भूत चढ़ गया था, इसलिए वो छुट्टी लेकर बस पकड़कर शहर जाते हैं। क्लब में इतनी सारी लड़कियों को देखकर इनका दिल गार्डन गार्डन हो जाता है, मगर जल्द ही इन्हें रियलिटी हिट करती है, क्योंकि कोई भी लड़की इन्हें मुंह नहीं लगा रही थी। एक दो जो इनसे बात कर भी रही थी वो पहले से कमिटेड थी। जैसे ही उनका बॉयफ्रेंड आ रहा था वो अपने बॉयफ्रेंड के साथ निकल जा रही थी। और कुछ लड़कियों को जैसे ही पता चल रहा था कि ये दोनों पुलिस स्टूडेंट है, यानी ये आगे चलकर पुलिस बनेंगे, तो उनका इंटरेस्ट ही खत्म हो जा रहा था, क्योंकि उनके मुताबिक पुलिस वाले अमीर नहीं हो सकते, तो इनके साथ रहकर कोई फायदा नहीं होने वाला। रियलिटी जानकर पार्क और कैंग उदास हो जाते हैं और सोचते हैं कि क्या हमें सच में पुलिस बनना चाहिए। किम के पास तो एम है कि वो अपने डैड की तरह पुलिस वाला बनना चाहता है, मगर पार्क तो यहाँ इसलिए आया है क्योंकि यहाँ की फीस बहुत कम है, इसलिए पार्क की सिंगल मॉम यहाँ की फी अफोर्ड कर सकती है। वहीं कैंग बस ऐसे ही पुलिस बनना चाहता था, उसका भी कोई मोटिव नहीं है। थक हार कर ये दोनों अब वापस यूनिवर्सिटी जाने के लिए निकलते हैं, लेकिन तभी रास्ते में इन्हें पिंक कलर का जैकेट पहने हुए एक खूबसूरत सी लड़की फोन पे बात करते हुए दिख जाती है, जिससे इन दोनों को लगता है कि आखिरी बार ट्राई करके देखते हैं, शायद ये लड़की सेट हो जाए। पर दोनों में उस लड़की को रोककर बात करने की हिम्मत नहीं थी, इसलिए ये ना चाहते हुए भी उस लड़की का पीछा करने लगते हैं और साथ में बहस भी करते हैं कि कौन जाकर उस लड़की से बात करेगा। इन्होंने उस लड़की से अच्छा खासा दूरी भी मेंटेन किया हुआ था ताकि उस लड़की को अनकंफर्टेबल फील ना हो। फिर ये दोनों आपस में ही बहस करने लगते हैं कि तू जाकर बात कर, तू जाकर बात कर। और इतने में एक गाड़ी से कुछ गुंडे उतरकर उस लड़की के सर पर वार करके उसे बेहोश कर देते हैं और फिर वो उसे अपने गाड़ी में डालकर लेकर फरार हो जाते हैं। ये देखकर वो दोनों उनकी गाड़ी की तरफ भागते हुए उनका पीछा करते हैं, मगर कोई फायदा नहीं होता। वो गाड़ी इनकी आंखों के सामने से ओझल हो जाती है। ये देखकर इनकी हालत खराब हो जाती है। इन्हें समझ नहीं आता कि अब करे तो क्या करे। ये जल्दी से इमरजेंसी नंबर पे कॉल करते हैं। दूसरी तरफ से इनसे अगवा करने वाले गाड़ी का नंबर पूछा जाता है, जिससे पार्क का माइंड तो ब्लैंक हो जाता है, मगर कैंग को नंबर याद था, वो नंबर बता देता है। मगर इमरजेंसी सर्विस वाले कहते हैं कि इस नंबर से तो कोई गाड़ी रजिस्टर ही नहीं है। फिर वो कहते हैं तुम लोग वहीं रुको, हम 10 मिनट में अपनी टीम भेजते हैं। पर पार्क को लगता है कि पता नहीं वो लोग कब ना कब आएंगे, इससे बेहतर है कि हम टैक्सी लेकर नजदीकी पुलिस स्टेशन चले जाए। जब ये दोनों पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं तो देखते हैं कि पुलिस की ढेर सारी गाड़ी एक के बाद एक पुलिस स्टेशन से निकल रही है। ये दोनों अंदर जाते हैं और कहते हैं कि हमें एक अगवा हुई लड़की का कंप्लेन लिखवाना है। तब वहाँ के इंस्पेक्टर कहते हैं कि तुम लोग यहीं रुको, एक अमीर आदमी का पोता भी अगवा हो गया है, हम उसी की तलाश में जा रहे हैं। तब ये दोनों कहते हैं कि वो तो बच्चा है ना, उसे तो फिरौती की रकम के लिए अगवा किया गया होगा और हम जिसकी कंप्लेन कर रहे हैं वो एक जवान लड़की है, उसके साथ कुछ भी हो सकता है। और हमारे यूनिवर्सिटी में पढ़ाया गया है कि सात घंटे के बाद मिसिंग लड़की के दोबारा मिलने के चांसेस ज़ीरो परसेंट हो जाते हैं, इसीलिए आपको पहले उस लड़की को ढूंढना चाहिए। जिस पे इंस्पेक्टर कहते हैं कि यूनिवर्सिटी वाले तुम लोगों को बिल्कुल सही पढ़ा रहे हैं बच्चे, पर चीफ का ऑर्डर मानना हमारे लिए सबसे जरूरी है, इसलिए तुम लोग वेट करो, हम आकर देखते हैं कि इस मैटर में क्या किया जा सकता है। पुलिस से कोई मदद न मिलने के बाद ये दोनों वापस घटना स्थल पे आते हैं। इन्हें विक्टिम के बारे में कुछ भी पता नहीं था और न ही ये लोग आसपास के सीसीटीवी के फुटेज को एक्सेस कर सकते थे, क्योंकि ये महज एक स्टूडेंट थे, ये अभी पुलिस वाले नहीं बने थे। लेकिन ये लोग घटना स्थल की जांच करते हैं, जहां से इन्हें एक प्लास्टिक बैग में खाने की डिश मिलती है। उस डिश से ये दोनों विक्टिम के बारे में जानकारी जुटाने का फैसला करते हैं। वो दोनों उस डिश को लेकर आसपास के सारे रेस्टोरेंट में जाते हैं और डिश दिखाकर पूछते हैं कि क्या ये आपके यहाँ की डिश है, पर कोई भी इन्हें पहचान नहीं रहा था। ढूंढते ढूंढते ये दोनों एक बूढ़ी अम्मा के ढाबे पे पहुंचते हैं, जो कहती है कि हाँ ये डिश मेरे यहाँ की ही है। तब ये दोनों उससे कहते हैं जो पिंक जैकेट पहनकर आई थी थोड़ी देर पहले, वो लड़की कौन है, उसका घर कहाँ है? तो वो बूढ़ी अम्मा बताती है कि वो लड़की तो हमेशा मेरे ही यहाँ से खाने की चीज खरीदती है, मगर मुझे उसके घर वर का पता मालूम नहीं, लेकिन वो सामने उस बिल्डिंग में काम करती है। ये जानने के बाद ये दोनों उस बिल्डिंग में जाते हैं। दरवाजे पे ही लिखा था कि अंदर एडल्ट सर्विस दी जाती है। ये देखकर कैंग कहता है कि हमें अंदर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर हम यहाँ पकड़े गए तो हमें यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाएगा। मगर पार्क उस लड़की के बारे में और जानकारी हासिल करना चाहता था, इसलिए वो कहता है हम में से एक अंदर जाएगा और एक बाहर नजर रखेगा कि हमारे जान पहचान का कोई अंदर न जाए। कैंग कहता है फिर तो तुम ही अंदर जाओगे, मगर पार्क अक्कल बक्कल करके सिलेक्ट करता है कि कौन अंदर जाएगा। वो दो बार अक्कल बक्कल करता है, मगर दोनों ही बार अंदर जाने की बारी कैंग की आती है, जिससे कैंग चिढ़ जाता है, पर कैंग को अंदर जाना ही पड़ता है। बेसमेंट में जाने के बाद कैंग नर्वस था, वो डोरबेल बजाता है। उससे पहले ही एक आदमी दरवाजा खोलकर कहता है रूम नंबर तीन में जाइए। कैंग कहता है कि आप जैसा समझ रहे हैं वैसा नहीं है, मैं तो कुछ पूछने आया था। जिसपे वो आदमी कहता है कि जो भी पूछना है रूम नंबर तीन में जाकर पूछिए। रूम में जाने के कुछ देर बाद वो आदमी आकर पूछता है कि तुम्हें किससे सर्विस चाहिए, तो कैंग कहता है मुझे उसका नाम तो नहीं पता, मगर वो लंबी जैसी है, इसलिए वो आदमी एक लंबी लड़की को रूम में भेज देता है। दूसरी ओर पार्क सामने वाले रेस्टोरेंट में एक आदमी को नूडल के साथ सॉसेज खाते हुए देखता है और पार्क की तो सॉसेज कमजोरी ही थी। वो सोचता है मैं खाते हुए भी तो इस जगह पे नजर रख सकता हूँ। फिर जैसे ही वो खाना एंजॉय करने लगता है, वहाँ पुलिस की एक गाड़ी आती है और दो पुलिस वाले उतरकर उस एयर क्लीनिंग सर्विस सेंटर में जाने लगते हैं। इससे पार्क डर जाता है। वो जल्दी से पीछे से उन्हें आवाज लगाता है और उनके नजदीक आकर चिल्लाता है कि तुम दोनों तो घूसखोर हो। ये सुनकर दोनों पुलिस वाले उसे पकड़ने के लिए दौड़ने लगते हैं और अंदर कैंग को वो लड़की अपनी गोद में सुलाकर उसकी कान साफ करने में लगी थी। कैंग पूछता है कि तुमने इस औजार को साफ तो किया है ना? तो वो कहती है नहीं। क्यों? कैंग रुक जाना चाहता था क्योंकि उसके लिए हाइजीन बहुत मैटर करता था, पर उसे पहली बार किसी लड़की के गोद में सोने का मौका मिला था तो वो भावनाओं में बहकर अपने कान साफ करवा लेता है। फिर उसकी नीयत खराब होने लगती है। तब वो खुद को एक झापड़ मारता है और कहता है कि नहीं नहीं, मैं यहाँ ये सब करने नहीं आया, मुझे तो उस लड़की की तलाश है जिससे आज कुछ गुंडों ने अगवा कर लिया। तब वो सर्विस गर्ल को सारा माजरा डिटेल में बताता है और पिंक जैकेट वाली लड़की का हुलिया भी, जिस पर सर्विस गर्ल बताती है कि वो लड़की शायद यून होगी। कैंग उसका पता मांगता है तो वो कहती है कि नहीं, यून अपने 17 बर्थडे के दिन अपना घर छोड़कर भाग आई थी, तो अब उसका घर कहाँ है वो मुझे मालूम नहीं, लेकिन हाँ मगर वो जिसके साथ भागी थी उसका पता मैं दे सकती हूँ। कैंग उसका पता मांगता है और कहता है कि यून सत्रह साल की है और यहाँ काम करती है, ये तो गैर कानूनी है। तो वो लड़की कहती है हाँ, हर चीज गैर कानूनी ही है, मैं खुद 18 साल से कम की हूँ। इसके बाद कैंग जैसे ही बाहर निकलता है तो देखता है कि पुलिस की गाड़ी खड़ी है। इससे तो कैंग की हालत खराब हो जाती है। तभी वहाँ पार्क आता है और कैंग को लेकर जल्दी से वहाँ से भाग जाता है। फिर ये दोनों भागकर उस पते पे जाते हैं। दरवाजा नॉक करने पे कु नाम का एक लड़का हल्का सा दरवाजा खोलता है और पूछता है कि कौन हो आप? तो ये बताते हैं कि हम तो पुलिस यूनिवर्सिटी से हैं, हमने आपकी फ्रेंड को अगवा होते हुए देखा। तो कु कहता है ठीक है आप रुकिए, मैं दरवाजा खोलता हूँ। ये कहकर वो अंदर से दरवाजा बंद करता है और खिड़की के ग्रिल को तोड़कर भाग जाता है। अंदर से आवाज सुनकर ये अलर्ट हो जाते हैं और कू का पीछा करने लगते हैं। कैंग जल्दी से उसके पास पहुंचकर यूनिवर्सिटी में जो मारने की तकनीक बताई गई थी वो कू पे इस्तेमाल करता है, जिससे कू जमीन पे गिरकर तड़पने लगता है। तब तक पार्क भी वहां आ जाता है। उसे तो यकीन ही नहीं होता कि इतने भयंकर तरीके से कैंग ने उसे मारा है। कैंग कहता है कि यूनिवर्सिटी में हमें जो भी सिखाया गया वो तो सच में काम करता है। फिर पार्क के कूपे चढ़ के बैठ जाता है और पूछता है कि हमें देखकर भागा क्यों बे। वहीं कैंग।
कू का फोन लेकर कहता है कि आप इसका पासवर्ड बता देंगे प्लीज। तो पार्क उसे घूरते हुए कहता है कि प्लीज बोल के पासवर्ड पूछेगा। तो फिर कैंग कहता है, अबे कमीने इसका पासवर्ड बता। तो वो डर के मारे बता देता है। और फिर फोन अनलॉक करने पे कैंग देखता है कि कू ने यून का सौदा कर दिया है। तो कू कहता है कि देखो मुझे कुछ नहीं पता, वो लोग मुझे कम उम्र की लड़कियों को उनके घर से भगाने के पैसे देते हैं। जिस पे पार्क कहता है कौन लोग? तो वो कहता है मेरी पॉकेट में उनका बिजनेस कार्ड है। इसके बाद पार्क और कैंग दोनों मिलकर कू को पिलर से अच्छे से बांध देते हैं और पहले कू के घर पे जाते हैं, जहां इन्हें दो और कम उम्र की लड़कियां मिलती है। जब कैंग और पार्क उन्हें यून के अगवा होने के बारे में बताते हैं तो वो दोनों रोने लगती है और कहती है कि वो हमारी बहन जैसी है, प्लीज उसे ढूंढ कर ले आइए। जिससे कैंग और पार्क सहम जाते हैं। उन्हें समझ नहीं आता कि इन्हें चुप कैसे करवाया जाए। फिर भी वो इनसे वादा करते हैं कि हम यून को ढूंढ कर ही रहेंगे। फिर कैंग इन्हें कुछ पैसे देता है और कहता है कि तुम लोग कहीं सेफ जगह पे रहो, जब हम यून को ढूंढ लेंगे तो तुम्हें बता देंगे। इसके बाद ये कू के दिए हुए पते पे जाते हैं और वहाँ पहुंचकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि ये एरिया लग ही नहीं रहा था कि ये कोरिया है। यहाँ के घर वगैरह का डिजाइन और लोग सभी चाइनीज लग रहे थे। टैक्सी वाला इन्हें बताता है कि ये एरिया सही नहीं है, पुलिस वाले भी यहाँ आने से कतराते हैं, इसलिए अपना ख्याल रखना। इसके बाद पार्क और कैंग दिए गए एड्रेस पे जाते हैं और एक गुंडे के ग्रुप को देखते हैं। फिर वो कू के फोन से उस आदमी को कॉल करते हैं। वो जैसे ही फोन उठाना चाहता है वैसे ही वो कॉल कट कर देते हैं। इससे कंफर्म तो हो जाता है कि इन्हीं लोगों ने यून को अगवा किया था, पर तभी वो कॉल बैक कर देते हैं। फोन बज जाता है, इसलिए वो समझ जाते हैं कि ये दोनों लड़के कुछ गड़बड़ करने आए हैं। वो पार्क और कैंग को पकड़कर मारने लगते हैं तो ये दोनों भी अपनी फाइटिंग स्किल दिखाते हैं और उन्हें मार पीट कर मेन बंदे को पकड़ लेते हैं और उससे पूछते हैं कि कहाँ रखा है बच्चियों को। तो वो कहता है चाहे तुम लोग जो भी कर लो, मैं अपना मुंह तो नहीं खोलने वाला। जिसके बाद दोनों मिलकर उस आदमी को टॉर्चर करते हैं। तब वो उन्हें एक घर में ले जाता है जहाँ पे बहुत सारी लड़कियां कैद थी। पूछने पे वो गुंडा बताता है कि हम यहाँ पर लड़कियों के एग निकाल कर बाहर सप्लाई करते हैं, जिससे जिन लेडीज के एग खराब हो गए होते हैं या खत्म हो गए होते हैं उनमें इन एग को डालने के बाद वो प्रेग्नेंट हो सकती है। वो इन्हें एक छोटी बच्ची दिखाती है जिससे बहुत ही ज्यादा फीवर था। वो उसे अपने साथ हॉस्पिटल ले जाना चाहता है। तो देखते हैं कि बच्ची के प्राइवेट पार्ट से बहुत सारा खून भी बह चुका है, यानी इन लोगों को बस लड़कियों के एग निकालने से मतलब था। उसके बाद वो उनका ख्याल बिल्कुल भी नहीं रखते थे। ये दोनों सोचते हैं कि हम अभी इस बच्ची को लेकर चलते हैं और वापस पुलिस के साथ आएंगे ताकि बाकी लड़कियों को भी बचा सके। मगर तभी और गुंडे इन्हें घेर लेते हैं। ये लोग मिलकर पार्क और कैंग की जमकर कुटाई करते हैं और फिर इनके कपड़े उतारकर बांधकर लटका देते हैं।
मगर जैसे ही ये दोनों होश में आते हैं तो खुद को आसानी से आज़ाद कर लेते हैं। फिर ये बाहर भागना चाहते हैं तो देखते हैं कि जिस रूम से होकर इन्हें बाहर जाना है, वहाँ सारे गुंडे कोड़े बेचकर सो रहे थे। इसीलिए ये दोनों चुपचाप वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं, पर तभी इनके वॉच में अलार्म बज उठती है, जिससे सारे गुंडे जाग जाते हैं। फिर पार्क और गैंग अपनी जान बचाकर वहाँ से भागने लगते हैं। गुंडे इनका पीछा करते हैं, पर ये दोनों भागते हुए नजदीकी पुलिस स्टेशन तक पहुँच जाते हैं, इसलिए गुंडे वापस चले जाते हैं। पार्क और गैंग वहाँ मौजूद पुलिस वाले से कहते हैं कि एक खंडर से घर में बहुत सारी लड़कियों को कैद करके रखा गया है, आप जल्दी हमारे साथ चलिए, वरना वो लोग उन लड़कियों को कहीं और शिफ्ट कर देंगे। पर पुलिस वाला बोलता है, वो तो बाद में देखा जाए, पहले तुम दोनों हो कौन, अपना आईडी दिखाओ। जिसपे ये बताते हैं कि हमारा फोन, आईडी, वॉलेट सब गुंडों ने रख लिया है। तब पुलिस वाला कहता है कि आपको पहले अपनी आईडी दिखानी ही होगी, वरना हम कोई कदम नहीं उठा पाएँगे, हमें एक प्रोसेस से चलना पड़ता है। जिस पे ये दोनों भड़क जाते हैं कि तुम्हारे लिए प्रोसेस ज्यादा जरूरी है क्या, उन बच्चों की जान के बारे में तुम्हें नहीं सोचा जा रहा, कैसे पुलिस वाले हो तुम। ये दोनों पुलिस वाले को खूब उल्टा पुल्टा बोलने लगते हैं, इसलिए वो इन्हें ही अरेस्ट करके रख लेता है। फिर अगली सुबह प्रोफेसर इन्हें छुड़ाने के लिए पुलिस स्टेशन आते हैं। तब ये दोनों उन्हें सारी बात बताते हैं, जिसके बाद प्रोफेसर कहते हैं कि मैंने 2007 में एक ऐसे ही ग्रुप का भांडा फोड़ा था। देखो, नॉर्मली एक फीमेल एक महीने में एक एग प्रोड्यूस करती है, मगर ये लोग उन्हें कुछ गलत इंजेक्शन लगाकर एक महीने में 20 से 30 अंडे प्रोड्यूस करवाते हैं, जिससे इन्हें ज्यादा मुनाफा हो सके। प्रोफेसर पार्क और कैंग के साथ साथ एक पुलिस वाले को लेकर उस एड्रेस पे जाते हैं, पर अब तक गुंडों ने लड़कियों को वहां से हटा दिया था। प्रोफेसर कहते हैं मैं कंप्लेंट फाइल करवा देता हूँ, पर इसमें बहुत टाइम लग जाएगा, तुम लोग यूनिवर्सिटी लौट जाओ और अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। अगर तुमने इस केस में दखल दिया तो तुम्हें एक्सपेल किया जा सकता है। तुम दोनों अभी स्टूडेंट हो, तुम अभी पुलिस नहीं बने हो, इसलिए आगे का काम बड़ों पे छोड़ दो। मगर पार्क और कैंग इस केस को लेकर काफी इमोशनल हो गए थे। वो चाहते थे कि जल्द से जल्द कार्रवाई हो और उन बच्चियों को बचाया जाए, मगर प्रोफेसर उन्हें अपने काम से काम रखने को कहते हैं। मजबूरी में इन्हें यूनिवर्सिटी लौट जाना पड़ता है, पर वहाँ जाने के बाद जब किम से इनकी मुलाकात होती है तो वो कहते हैं कि तेरे डैड तो पुलिस में है ना? वो कहता है है नहीं थे, वो अब रिटायर हो चुके हैं। तो ये दोनों कहते हैं कि हाँ, पर उनकी तो अच्छी खासी पहचान होगी, वो हमें सीसीटीवी फुटेज का एक्सेस दिलवा सकते हैं क्या? तो वो बताता है कि मिलिट्री ट्रेनिंग के दौरान जो इंस्ट्रक्टर थी ना, वो मेरे डैड की जान पहचान की थी, उनसे कहने पे वो सीसीटीवी फुटेज अरेंज करवा सकती है। जिसके बाद ये दोनों उस इंस्ट्रक्टर को कॉल करके कहते हैं कि हमारे एक फ्रेंड को एक गाड़ी ने उड़ा दिया था। फिर वो गाड़ी का नंबर, मॉडल वगैरह उनको बता देते हैं और कहते हैं हमें उस गाड़ी की इंफॉर्मेशन चाहिए। तो वो कहती है ठीक है, कुछ टाइम दो, मैं बताती हूँ।
इसके बाद पार्क और कैंग पुलिस की यूनिफॉर्म पहनकर एक पुलिस स्टेशन में जाते हैं और कहते हैं कि प्रोफेसर ने हमें पुलिस किट लाने को कहा है तो उन्हें एक बैग दिया जाता है, जिसमें दो हैंडकफ, दो गन और दो प्रोटेक्टिव गियर्स थे। इनकी मदद से ये दोनों गुंडे से मुकाबला करने की कड़ी तैयारी करते हैं। एक दिन इंस्ट्रक्टर कॉल करके इन्हें बताती है कि जिस गाड़ी का नंबर तुमने हमें दिया था, वो जब भी देखी गई है तो उसके पीछे एक ब्लैक कलर की एसयूवी भी चलती है, जिसपे आईवीएफ क्लिनिक का लोगो लगा हुआ होता है। इसके बाद सीन एक आईवीएफ क्लिनिक पे शिफ्ट होती है, जिनका गुंडों से टाइप था। वहाँ एक अमीर बिजनेसमैन अपनी वाइफ के साथ आता है, क्योंकि उसकी वाइफ के एग में प्रॉब्लम थी, इसलिए वो एक खरीदना चाहते थे। डॉक्टर उन्हें एक खूबसूरत लड़की की फ़ोटो दिखाकर कहता है कि ये मिस ली है, इनकी एग की कीमत आठ लाख तक आएगी। बिजनेसमैन कहता है कि बच्चे के लिए हम कितने भी कीमत देने को तैयार है डॉक्टर। इसके बाद उस हॉस्पिटल में गुंडे लड़कियों को सप्लाई करते हैं, जिसके बाद हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में उनका सामना पार्क और कैंग से होता है। गुंडे बहुत सारे थे और ये बस दो लोग, पर ये हार नहीं मानते, ये उनसे फाइट करते हैं। फिर एक ही सफ़ाई करने वाले से पूछते हैं कि ये ऑपरेशन रूम कितने फ्लोर पे है तो वो फ्लोर एट बताती है। फिर ये दोनों जैसे ही लिफ्ट से एट फ्लोर पे पहुँचते हैं तो वहाँ मेन गुंडा इनकी पिटाई करने लगता है और वो बहुत ही हटा था। ये दोनों मिलकर भी उसका बाल बाका नहीं कर पाते। तब ये दोनों मिलकर किसी तरह उसके हाथ और पैर दोनों में हैंडकफ लगा देते हैं और फिर ऑपरेशन थिएटर में जाकर डॉक्टर को मारते हैं, जो कि मिस ली के एग निकाल रहे थे। फिर वो नर्स से पूछते हैं कि बाकी लड़कियाँ कहाँ है तो वो डर कर बता देती है, जिसके बाद ये दोनों समझ जाते हैं कि हम अकेले तो कुछ नहीं कर सकते, हमें प्रोफेसर को कॉल करना होगा, पर उन्हें पता चलेगा तो वो हमें एक्सपेल कर देंगे। फिर वो सोचते हैं कि चलो हम एक्सपेल ही करेंगे, लेकिन इन मासूम लड़कियों की जान तो बच जाएगी, इसलिए वो कॉल कर देते हैं। और नेक्स्ट सीन में पुलिस की कई सारी गाड़ियाँ उस हॉस्पिटल में जाती है, वो लड़कियों को रेस्क्यू कर लेती है और गुनाहगारों पे केस हो जाती है। इसके बाद सीन यूनिवर्सिटी में शिफ्ट होती है, जहां डिसिप्लिनरी कमेटी बैठाई जाती है। कुछ मेंबर का मानना था कि हमारे स्टूडेंट ने भी इस मासूम लड़कियों की जान बचाई है, वो इनाम के हकदार है। वहीं कुछ मेंबर का कहना था कि उन्होंने कानून अपने हाथ में लिया है, अगर हम कोई कार्रवाई नहीं करेंगे तो इससे हमारे यूनिवर्सिटी की डिसिप्लिन खराब हो जाएगी, इसलिए हमें उन्हें एक्सपेल कर देना चाहिए। फिर वो लोग प्रोफेसर यांग से उनकी राय जानना चाहते हैं तो वो कहते हैं कि हम ही बच्चों को सिखाते हैं कि मुसीबत में हमें लोगों की मदद करना चाहिए। इन्होंने एक लड़की को अगवा होते हुए देखा तो उसकी मदद की, ये उन्होंने अच्छा काम किया और एक अच्छे काम का सिला उन्हें एक्सपेल करने से बुरा हो जाएगा। फिर आगे से कोई भी किसी की मदद नहीं करना चाहेगा, क्योंकि इससे उन्हें सजा मिल सकती है। मुझे तो उन दोनों से जलन हो रही है, क्योंकि एक वक्त ऐसा था जब मेरे अंदर भी इसी तरह का जुनून हुआ करता था मुजरिमों को पकड़ने के लिए, पर फिर वक्त के साथ वो जोश ठंडा हो गया। हम नियम कानून में उलझ कर चलने लगे। सच कहूँ तो उन्होंने जो काम किया है वो काबिल तारीफ है और मुझे उन पर गर्व है। इसके बाद प्रोफेसर बाहर आते हैं और पार्क और कैंग को बताते हैं कि प्रेसिडेंट सर ने तुम दोनों को एक्सपेल तो नहीं किया है, मगर उन्होंने तुम्हें एक साल पीछे कर दिया है, यानी तुम्हें ये साल रिपीट करना होगा। साथ ही 500 घंटे पब्लिक सर्विस करनी होगी, यानी जरूरतमंदों की मदद करनी होगी। क्या तुम्हें इससे कोई ऐतराज है? तो दोनों साथ में कहते हैं नहीं सर। फिर ये दोनों खुशी खुशी थैंक यू सर बोलते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों इन दोनों ट्रेनिंग ऑफिसर की कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना। वैसे दोस्तों कुछ दिनों पहले ही मैंने एक बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग सी लव स्टोरी को एक्सप्लेन किया था। अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा है तो स्क्रीन पर दिए जा रहे एंड स्क्रीन पर क्लिक करके उसे जरूर से देख लेना। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.